दोस्तों, क्या आपको पता है कि कुछ लोगों का गला ऐसे उठा हुआ क्यों होता है? और क्या आपको पता है कि ये जो घड़ी आप देख रहे हैं ये दुनिया की सबसे महंगी घड़ी है जिसकी कीमत 400 करोड़ है? और क्या आप ये भी जानते हैं कि एयरप्लेन के विंग्स पर ये हरी और लाल लाइट्स क्यों लगी होती है? आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ रैंडम और चौंका देने वाले Facts के बारे में जानेंगे, लेकिन उन सभी Facts को जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा। नंबर वन, जब भी अधिकतर लोगों को किसी चीज के बारे में जानना होता है तो लोग उसे विकिपीडिया पर सर्च कर लेते हैं, जहां उनको हर चीज बड़ी आसानी से मिल जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि विकिपीडिया पर कुल कितने आर्टिकल्स मौजूद हैं? आपको जानकर हैरानी होगी कि विकिपीडिया पर इतने आर्टिकल्स मौजूद हैं कि अगर हर आर्टिकल की सिर्फ हेडलाइन को पढ़ा जाए तो सभी आर्टिकल्स को पढ़ने में हमें लगभग 400 साल लग जाएंगे। नंबर टू, चावलों की खेती के बारे में आप जानते ही होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि इंडोनेशिया में राइस फिश एग्रीकल्चर का चलन है, जहां पानी से भरे चावलों के खेत में मछलियों को छोड़ दिया जाता है, क्योंकि मछलियों से ऑक्सीजन सर्कुलेशन अच्छा हो जाता है और चावलों के पैदावार दस परसेंट तक बढ़ जाती है। नंबर थ्री, आपने ग्रेट वॉल ऑफ चाइना के बारे में तो सुना ही होगा। ये दुनिया की सबसे बड़ी और लंबी दीवार है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस दीवार का निर्माण किस सम्राट या राजा ने किया था? दरअसल इस दीवार को किसी एक राजा या सम्राट ने नहीं बनवाया था, बल्कि इस दीवार को बहुत से राजाओं और सम्राटों ने मिलकर बनवाया था। और तो और इस दीवार को पूरा बनाने में लगभग दो हज़ार साल का वक्त लग गया था। नंबर फोर, क्या आपको पता है कि हमारे भारत की राजधानी दिल्ली शहर के पास दुनिया का एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड मौजूद है? जी हाँ, दिल्ली शहर के पास पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा सीसीटीवी कैमरा लगाने का रिकॉर्ड मौजूद है। दिल्ली शहर में प्रति वर्ग किलोमीटर में एक हजार आठ सौ छब्बीस कैमरे लगे हुए हैं और वही इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर है। लंदन। नंबर फाइव, ये तो आप सबको पता होगा कि हर इंसान के फिंगरप्रिंट्स अलग अलग होते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि आपकी जीभ यानी टंग के प्रिंट्स भी अलग अलग होते हैं? सभी इंसानों के टंग प्रिंट्स उनके हाथों के फिंगरप्रिंट्स की तरह अलग और यूनिक होते हैं। और क्या आप जानते हैं कि टंग ह्यूमन बॉडी की सबसे ज्यादा मजबूत मसल भी होती है? नंबर सिक्स, जब कोई इंसान मरता है तो उसका अंतिम संस्कार उसके कल्चर के मुताबिक कर दिया जाता है, क्योंकि सबको पता है वो इंसान दोबारा जिंदा नहीं हो सकता। लेकिन क्या आप जानते हैं कि साइंटिस्ट ने दो सौ पचास मरे हुए लोगों की बॉडी को बर्फ में स्टोर करके रखा है, क्योंकि साइंटिस्ट का ऐसा मानना है कि अगर फ्यूचर में ऐसी कोई खोज हुई जिससे मरे हुए लोगों को वापस जिंदा किया जा सकेगा तो वो इन सभी लोगों को वापस जिंदा करेंगे। नंबर सेवन, वैसे आप रोज सुबह शाम खुद को शीशे में देखते रहते होंगे, लेकिन ये Fact जानकर आपको बहुत खुशी होगी कि आप खुद को शीशे में जितना खूबसूरत देखते हैं, दूसरे लोग आपको उससे बीस परसेंट ज्यादा सुंदर देखते हैं। मतलब आप खुद को जितना सुंदर समझते हैं, आप उससे बीस परसेंट ज्यादा सुंदर होते हैं। नंबर एट, वैसे तो आपने महंगी से महंगी ब्रांडेड घड़ियां देखी होंगी, लेकिन आपको पता है कि दुनिया की सबसे खूबसूरत और महंगी घड़ी कौन सी है? इस तस्वीर में जो आपको घड़ी दिख रही है वो दुनिया की सबसे खूबसूरत और महंगी घड़ी है, जिसकी कीमत पचपन मिलियन डॉलर्स है, जो कि लगभग चार सौ करोड़ रुपीस होते हैं। असल में ये घड़ी टेन कैरेट की बेशकीमती डायमंड से बनी हुई है, जिसमें अलग अलग रंग के आठ सौ पिछहत्तर डायमंड्स लगे हुए हैं। इस घड़ी में प्लैटिनम को भी लगाया गया है। नंबर नाइन, आपने अक्सर आसमान में उड़ते हुए प्लेन पर हरी और लाल लाइट जलती हुई देखी होंगी। इन लाइट्स को नेविगेशन या पोजीशन लाइट्स कहा जाता है। ये लाइट्स हमेशा जलती रहती है। असल में इन लाइट्स की वजह से ही सामने उड़ने वाले प्लेन के पायलट को पता चलता है कि प्लेन किस दिशा में उड़ रहा है। इन लाइट से ही बहुत से हादसे होने से बच जाते हैं। नंबर टेन, दोस्तों आपने बहुत से लोगों का गला इस तरह से उठा हुआ देखा होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि असल में ये क्या होता है? दरअसल इसे एडम्स एप्पल कहा जाता है। जब हम ग्रोइंग एज में होते हैं तो हमारी बॉडी में बहुत से बदलाव हो रहे होते हैं। इसके साथ ही हमारी बॉडी में हार्मोन भी एक्टिवली चेंज हो रहे होते हैं। हमारी बॉडी में एक टेस्टोस्टेरोन नाम का हार्मोन होता है जिसका काम आवाज को भारी बनाना होता है और हड्डी को बढ़ाता है, और यही वजह है कि कुछ लोगों का गला इस तरह से बाहर निकल आता है। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching.